जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी साथियों का GEN Z Learning guru ji platform में। तो साथियों, जितने भी छात्र छात्राएं bihar ssc भर्ती की तैयारी करें, उनके लिए जो आज की जो प्रैक्टिस सेट ली गई है बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ ली गई है। तो आप लोग से निवेदन है कि आप लोग इस लेक्चर को पूरा देखने का प्रयास कीजिएगा और इस चैनल पर आप लोग को daily practice set bihar ssc के लिए मिलेगा। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि जितना हो सके इसे शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, आते हैं प्रश्न संख्या पहला पे। यहाँ पे जो पहला प्रश्न कर है कि स्वाधीनता के पुत्र पुत्रियाएं नामक संस्था स्थापित की गई थी। बहुत सुंदर सा प्रश्न है और ये एग्जाम में पूछा भी गया है। तो देखिए यहाँ पे सी विकल्प दोस्तों बिल्कुल सही हो रहा है। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम के दौरान जो स्वाधीनता की पुत्र पुत्रियां हैं ये किस संस्था के द्वारा स्थापित किया गया था? तो अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम के दौरान इसको स्थापित किया गया था। क्लियर है? इस, इसके बाद अगर आप लोग को ये पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है, आप लोग वहां पे जाइएगा और लिंक को ज्वाइन करके जो है वहां पे बहुत सारी पीडीएफ आप लोग को मिलती रहेगी। इसके बाद आइए दूसरे नंबर प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पे जो दोस्तों दूसरा जो प्रश्न कर रहे हैं कि नियंत्रण बोर्ड के सदस्यों और तथा कर्मचारियों के वेतन भारतीय राजस्व में से देने की व्यवस्था किस एक्ट में की गई है। बहुत सुंदर सा प्रश्न है और बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो देखिए तो यहाँ पे ए विकल्प बिल्कुल सही होगा, सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट के द्वारा, सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट के द्वारा जितने भी नियंत्रण बोर्ड के सदस्य होते हैं और उसके कर्मचारी भी होते हैं उनको वेतन जो है इस एक्ट के द्वारा दिया जाता है। क्लियर। अगले प्रश्न को देखिए, तीसरे नंबर प्रश्न को। यहाँ पे जो तीसरा नंबर जो प्रश्न कर रहा है दोस्तों कि शंघाई सहयोग संगठन जिसको एससीओ के नाम से जाना जाता है, यह जो है किस देश को अपने सबसे नए सदस्य के रूप में स्वीकार करने की घोषणा की है। बहुत अच्छा सा प्रश्न है। तो देखिए तो ईरान को स्वीकार करने की घोषणा की है शंघाई सहयोग संगठन ने। तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहा है। अगला जो प्रश्न है दोस्तों देखिए, चौथा जो प्रश्न है कि बिहार पंचायत समिति और जिला परिषद अधिनियम कब लागू हुआ था। बिहार पंचायत समिति और जिला परिषद अधिनियम कब लागू हुआ था? तो देखिए तो ए विकल्प यहाँ पे बिल्कुल सही होगा, उन्नीस सौ इकसठ में, उन्नीस सौ इकसठ में बिहार पंचायत समिति और जिला परिषद अधिनियम लागू हुआ था। जरूर आप लोग इस चीज को याद करिएगा, जितने सारे प्रश्न हैं अहम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए दोस्तों, आते हैं पांच नंबर प्रश्न पे। यहाँ पे जो पांच नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्रवाल भीति नहीं पाई जाती है। प्रवाल जो भीति है ये नहीं पाई जाती है। तो मन्नार की खाड़ी में प्रवाल भीति पाई जाती है, आप लोग पढ़े होंगे कि बुक में। कच्छ की खाड़ी और लक्षद्वीप और मिनिकाय जो द्वीप होते हैं यहाँ पे जो है प्रवाल भीति पाई जाती है, लेकिन प्रश्न में दिया गया है कि नहीं पाई जाती है। तो कैम्बे की जो खाड़ी होती है यहाँ पे प्रवाल भीति नहीं पाई जाती है। क्लियर।
इसके बाद देखिए छह नंबर प्रश्न को, यहाँ पे जो छह प्रश्न करे कि वह प्रथम मुस्लिम शासक कौन था जिसने शासन के सिद्धांत, जिसको थ्योरी ऑफ किंगशिप के नाम से जानते हैं, उसने राजाओं के ईश्वरीय अधिकार सिद्धांत के समान प्रतिपादित किया था, उसका नाम बताना है। यहाँ पे देखें तो सी विकल्प बिल्कुल सही होगा, बलबन। वह शासक का क्या नाम था दोस्तों? तो बलबन था, जिसने शासन के सिद्धांत को राजाओं के ईश्वरीय अधिकार सिद्धांत प्रदान करने का अहम भूमिका अदा किया था। वह शासक कौन था दोस्तों? तो वह शासक बलबन था। आगे देखिए सात नंबर प्रश्न पे आते हैं। यहाँ पे जो सात प्रश्न कर रहा है कि वह तिब्बती बौद्ध भिक्षु जिसने भूटान को एक राष्ट्र के रूप में एकीकृत किया था, उस वह कौन था? तो देखिए तो यहाँ पे जो विकल्प बी होगा बिल्कुल सही होगा, गवांग नामग्याल। गवांग नामग्याल जो था यह तिब्बती बौद्ध भिक्षु था जिसने भूटान को एक राष्ट्र के रूप में स्वीकृत करने का जो है स्वीकृत किया था। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों आठ नंबर प्रश्न है कि जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र का सम्मेलन सी ओ पी ट्वेंटी वन आयोजित है किस देश में किया गया था, किस शहर में किया गया था? तो देखिए तो बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, कहाँ पे किया गया था दोस्तों? पेरिस शहर में किया गया था संयुक्त राष्ट्र का सम्मेलन। इसका नाम याद करिएगा सी ओ पी इक्कीस, सी ओ पी ट्वेंटी वन जरूर ध्यान में रखिएगा। आगे देखिए प्रश्न आते हैं नौ नंबर। यहाँ पे जो नौ प्रश्न है कि पानी के द्वारा ऊपर की तरफ लगाया गया बल क्या कहलाता है। अब बहुत अच्छा सा प्रश्न है और ये जो है दस क्लास का प्रश्न है कि पानी के द्वारा ऊपर की ओर जो लगाया जाता लगाया गया जो बल है उसे किस नाम से जाना जाता है। तो देखिए तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, उत्प्लावन बल के नाम से जाना जाता है। ये जो है ऑप्शन सही हो रहा है। आगे देखिए दोस्तों दस नंबर प्रश्न पे, दस प्रश्न है कि जेंडर सामाजिक रूप से रचित है जबकि सेक्स जैविक रूप से प्रदत्त है। बिल्कुल सही बात है। यह कथन जो है किस के द्वारा कहा गया है? तो ये कथन जो है नारीवाद की जो जब दूसरी दूसरी लहर आई थी ये उसके द्वारा कहा गया। यहाँ पे बी ऑप्शन देखने के अनुसार सही हो रहा है। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न आते हैं ग्यारह। बहुत अच्छा सा प्रश्न है दोस्तों कि बिहार में सर्वाधिक कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो बिहार में जो सर्वाधिक मिट्टी पाई जाती है उसका नाम है जलोढ़ मिट्टी। सी विकल्प दोस्तों यहाँ पे सही हो रहा है। आगे देखिए दोस्तों आते हैं बारह नंबर। यहाँ पे जो बारह प्रश्न करा है कि ड्राफ्टिंग कमेटी का गठन कब किया गया था? ड्राफ्टिंग कमेटी का गठन कब किया गया था? तो उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। ध्यान रखिएगा दोस्तों कि ड्राफ्टिंग जो कमेटी है उसका गठन जो है उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है गठन किया गया था। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न आते हैं तेरह। तेरह जो प्रश्न है कि कुआलालंपुर में आयोजित 2022 मलेशिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता था? बहुत सुंदर सा प्रश्न है और ये करंट अफेयर्स का प्रश्न है 2022 का, और ये जो प्रश्न है एग्जाम में पूछा भी गया है, इसलिए मैंने इस प्रश्नों को यहाँ पे ले लिया है। विक्टर एक्सलेस, विक्टर एक्सलेसन, यहाँ पे ए विकल्प दोस्तों बिल्कुल सही हो रहा है।
आगे देखिए चौदह जो प्रश्न है कि सूची वन और सूची पद दो को मिलान करना है और मिलान करने के बाद सही उत्तर को चुनना है कि कौन सा विकल्प दोस्तों यहाँ पे सही हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे देखिए तो तिरुकुल, तिरुकुलर दिया है, तुलकपियम, शिल्पाधिकारम और मणि मेकले। देखने पर यहाँ पे कौन सा विकल्प सही होगा, तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, दो चार एक तीन, दो चार एक तीन विकल्प यहाँ पे क्या हो रहा है, सही हो रहा है। तो आइए हम लोग मिलान करते हैं। तिरुकुलर दर्शन हो जाएगा, एक प्रकार का दर्शन है। तुलकापिपियम ये जो हो जाएगा एक प्रकार का व्याकरण ग्रंथ है। शिल्पाधिकारम, शिल्पाधिकारम जो हो जाएगा ये प्रेम कथा है, एक प्रकार का क्या है, प्रेम कथा है। और मणि मैकले जो हो जाएगा एक प्रकार की वाणिज्यिक कथा है। तो डी यहाँ पे ये ऑप्शन जो डी ऑप्शन हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। आगे देखिए दोस्तों आते हैं प्रश्न संख्या पंद्रह जो है कि कांटो मैदान जिस देश में है उस देश का क्या नाम है। तो कांटो मैदान जापान में है, यह जरूर याद करिएगा, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कांटो मैदान किस देश में है दोस्तों, तो कांटो मैदान जापान देश में है और जापान की राजधानी टोक्यो है। सोलह जो प्रश्न है कि अमेरिकी स्वतंत्रता, अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम के दौरान 16 दिसंबर 1773 की बोस्टन टी पार्टी से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा यहाँ पे जो कथन दिया गया है सही हो रहा है। तो देखिए तो यहाँ पे क्रांतिकारी चोरी छुपे पोते में चाय की सारी पेटियां पानी में फेंक दी जाती थी, बिल्कुल गलत बात है। और क्रांतिकारियों ने ब्रिटिश चांसलर ऑफ एक्चर चांस गलत है, जबकि टर्न्स ये भी गलत है। यहाँ पे देखने के अनुसार डी ऑप्शन जो है बिल्कुल सही है। यहाँ पे जो है ये क्यूबेक एक्ट के विरुद्ध एक प्रतिवाद था, डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहा है। आगे देखिए दोस्तों आते हैं सत्रह नंबर प्रश्न पे। सत्रह प्रश्न है कि बैंडिट क्वीन, बैंडिट क्वीन जो है फिल्म, ये मुख्य भूमिका किस अभिनेत्री से निभाई गई है। तो यहाँ पे देखने के अनुसार जो ऑप्शन ए हो रहा है सीमा विश्वास, इन्होंने बैंडिट क्वीन फिल्म में अपनी अहम रोल निभाई है, सीमा विश्वास। ओके, अठारह प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए इस पर स्टार लगा देते हैं कि राष्ट्रीय मछली किसान दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय मछली किसान दिवस प्रत्येक वर्ष 10 जुलाई को मनाया जाता है, डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। 19 नंबर प्रश्न पे देखिए दोस्तों, 19 प्रश्न है कि निम्नलिखित विवादों में से किसमें सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को भारतीय संविधान की मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया है। अच्छा सा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट है। तो केशवानंद भारती विवाद, केशवानंद भारती विवाद ये जो है न्यायालय की जो प्रस्तावना है उसको संविधान की मौलिक संरचना के रूप में उसको स्वीकार किया है, केशवानंद भारतीय विवाद, भारती विवाद। ओके, बीस जो प्रश्न है कि छोटे किसान और मौसमी मजदूर जैसे लोग जो होते हैं वह नियमित रूप से गरीबी दायरे के अंदर में और बाहर रहते हैं, उन्हें किस रूप में वर्गीकृत किया गया है। तो उन्हें जो है दोस्तों बिलोडन गरीब, बिलोडन गरीब के रूप में उसको वर्गीकृत किया गया है, बांटा गया है। सी विकल्प दोस्तों यहाँ पे सही हो रहा है।
आगे देखिए 21 जो प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन जो है सही है। सार बम, इसको सार बम के नाम से बना, बताया, मतलब यहाँ पे लिखा गया है कि किसी भी देश द्वारा बनाया गया सबसे बड़ा नाभिकीय बम है जो 50 मेगावोल्ट बोलता है, बिल्कुल सही है। और इसका, इसका जो है 30 अक्टूबर 1961 को इसका परीक्षण किया गया था। अब देखने के अनुसार लग रहा है कि यहाँ पे कौन सा विकल्प सही हो रहा है। तो देखिए तो यहाँ पे अभी आप लोग को बताएं कि दोनों विकल्प जो है यहाँ पे सही हो रहा है। पहला विकल्प भी दोस्तों सही है और दूसरा विकल्प भी यहाँ पे सही है। आगे देखिए प्रश्न आते हैं 22 पे। 22 जो प्रश्न है कि गैस जो धान के खेत से उत्सर्जित होती है और भूमि के तापमान में वृद्धि करती है उस गैस का क्या नाम है? तो उस गैस का नाम हो जाएगा मीथेन। इस तरह मीथेन होता है दोस्तों, किस तरह होता है? तो इस तरह का मीथेन लिखा है। तो ये ऑप्शन जो होगा बिल्कुल सही होगा। आगे देखिए दोस्तों आते हैं 23 नंबर। 23 जो प्रश्न है कि भारत के इतिहास के संदर्भ में कुल्यावाप, कुल्यावाप तथा द्रोणावाप शब्द जो है किससे निर्दिष्ट करता है? तो यहाँ पे देखने के अनुसार जो सही होगा ए ऑप्शन, ये बिल्कुल सही होगा, भूमाप को निर्दिष्ट करता है। ठीक है, 24 प्रश्न है कि किस गैस को उसकी ठोस अवस्था शुष्क में बर्फ भी कहा जाता है? तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो कार्बन डाइऑक्साइड, यह जो है शुष्क अवस्था में यह बर्फ इसे कहा जाता है। आगे देखिए प्रश्न आते हैं 25, इसको मिलान करने वाला है, सुमेलित करने वाला प्रश्न आ गया दोस्तों, और इस तरह के प्रश्न आपके bihar ssc में जरूर पूछे जाएंगे। तो दोस्तों अगर बात करें यहाँ पे तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। 4 3 1 2 विकल्प जो हो रहा है यहाँ पे सही हो रहा है। कौन कौन सा विकल्प सही है? तो 4 3 1 2 विकल्प है, सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। शीत युद्ध जो है ये यूएसए बना सोवियत संघ समाजवादी गणतंत्र संघ के द्वारा हुआ है। धर्म युद्ध जो है धर्म युद्ध करता हुआ। दीर्घकालीन प्रणयन ये जो हो जाएगा माओ चीन में हुआ है, और रूसी क्रांति 1917 में हुआ है। ये तो आप लोगों को खैर पता होगा। आगे देखिए प्रश्न आते हैं 26 प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा कथन असत्य है। देखिए दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे बच्चे घबरा जाते हैं। एक नहीं वाला प्रश्न पर बहुत ज्यादा मात्रा में ध्यान दिया जाता है और एक असत्य दिया रहता है कथन में, उस बात उस चीज को ध्यान से पढ़ना होता है और समझना होता है कि कौन सी बातें यहाँ पे सही हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे कह रहा है कि विश्व सीमा शुल्क संगठन की स्थापना सहयोग परिषद के रूप में की गई, बिल्कुल गलत बात है, सहयोग परिषद के रूप में नहीं की गई है। इसके बाद उन्नीस सौ बावन में सीमा शुल्क डब्ल्यूसीओ का मूल उद्देश्य संपूर्ण विश्व में सीमा शुल्क प्रशासनों की प्रभावशीलता और कार्य क्षमता में वृद्धि लाना नहीं, वृद्धि लाना नहीं है, ये गलत बोल रहा है। और इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम है, बिल्कुल गलत है। इनमें से कोई ऑप्शन जो है दोस्तों सही नहीं हो रहा है। डी ऑप्शन यहाँ पे क्या करते हैं हम इसको सही करते हैं। उपयुक्त में से कोई भी विकल्प क्या है यहाँ पे असत्य, एक कथन असत्य है तो यहाँ पे कोई नहीं हो रहा, ठीक है।
सब सही है। सत्ताईस जो प्रश्न है कि भारत में पाए जाने वाले स्तनधारी जिसको ड्यूगोंग कहा जाता है, इसके संदर्भ में कौन सा विकल्प जो है यहाँ पे सही हो रहा है? तो देखें तो यहाँ पे यहाँ पे देखने के पश्चात जो ऑप्शन तीसरा हो रहा है दोस्तों, बिल्कुल सही पहला और तीसरा विकल्प सही हो रहा है। यह जो है एक शाकाहारी समुद्री जानवर होते हैं और ये जो है ये उन्नीस सौ बहत्तर के अनुसूची वन के अधीन विधिक संरक्षण के रूप में इनको वन्य जीव के अंतर्गत रखा गया है। तो पहला, तीसरा और विकल्प सही हो रहा है। आगे प्रश्न 28 है कि किस राज्य ने जुलाई 2022 में राज्य के स्वदेशी बुनकरों को सशक्त बनाने के लिए स्वनिर्भर नारी योजना को शुरू किया है? उस राज्य का नाम हो जाएगा असम। असम की राजधानी क्या हो जाएगा दोस्तों? तो असम की राजधानी दिसपुर है। क्या है दोस्तों? तो असम की राजधानी दिसपुर है। ओके, तो इस चीज को ध्यान में आप लोग रखिएगा प्रश्नों को, ठीक है ना दोस्तों। अब थोड़ा सा आप लोग असम के बारे में आप लोग को बता देते हैं। असम के बारे में आप लोग को बहुत अच्छे से पता होना चाहिए कि असम की राजधानी दिसपुर है और यहाँ पे जो है चाय की जो फसल है सबसे ज्यादा उगाई जाती है, ठीक है दोस्तों। चाय होता है सबसे ज्यादा और जूट भी सबसे ज्यादा यहीं पर होता है। अगले प्रश्न पे आते हैं हम लोग उनतीस नंबर। उनतीस प्रश्न है कि असहयोग आंदोलन के दौरान किसने पटना कॉलेज छोड़ा और जबकि उसकी परीक्षा के केवल 20 दिन ही बचे थे? पटना कॉलेज को छोड़े थे, रिजाइन किए थे, कौन थे पटना कॉलेज को? तो जयप्रकाश नारायण थे। सी विकल्प सही हो रहा है। तीस जो प्रश्न है कि दोस्तों इंग्लैंड का बगीचा किसे कहा जाता है? इंग्लैंड का बगीचा, तो इंग्लैंड का बगीचा कैंट को कहा जाता है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। इकतीस नंबर प्रश्नों को देखिए। इकतीस प्रश्न है कि घातक एनीमिया डैश की कमी के कारण होने वाली बीमारी है। तो घातक जो एनीमिया रोग होता है यह विटामिन बी बारह बी ट्वेल्व के कारण होती है, तो जरूर इसे याद करिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बत्तीस प्रश्न है कि स्वप्रदर्शी समाजवादी किन्हें कहा गया है? तो स्वप्रदर्शी समाजवादी वर्ग समन्वय की बात करने वाले जितने भी लोग आते हैं उनको स्वप्रदर्शी समाजवादी कहा गया है। तैतीस प्रश्न है यहाँ पे दोस्तों कि भारत के किस जलप्रपात को लोकप्रिय रूप से नियाग्रा, नियोग्रा जलप्रपात के तौर पर जाना जाता है? नियोग्रा जलप्रपात के, तो चित्रकूट जलप्रपात को जाना जाता है। बी ऑप्शन सही हो रहा है। चौंतीस प्रश्न है कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने फैजाबाद कैंट का नाम बदलकर क्या प्रस्ताव करने का मंजूरी प्रदान किया है? तो उनका जो प्रस्ताव है अयोध्या कैंट, फैजाबाद जो कैंट है उसका नाम बदलकर अयोध्या कैंट कहा रखा जाना है, प्रस्ताव उसको मंजूरी दे दिए हैं राजनाथ सिंह ने, ठीक है। तो आज की क्लास में हम लोग चौंतीस प्रश्न किए, कैसा लगा आप लोग क्लास जरूर comment करके बताइएगा और जितना हो सके आप लोग इसे शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही धमाकेदार प्रश्नों के साथ, तो आप लोग इस चैनल पर बने रहिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी साथियों का GEN Z Learning guru ji प्लेटफॉर्म में। तो दोस्तों हम लोग डेली यहाँ पे bihar ssc की जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये जो क्लासें हो रही है बहुत इंपॉर्टेंट क्लास हो रही है। एक जो क्लास होगी सुबह में एक क्लास होगी और एक जो क्लास होगी दोपहर में होगी। तो आप लोग जितने सारे प्रश्नों को हम कराएंगे आप लोग उस लेक्चर को देखने का प्रयास कीजिएगा। और ये जितने सारे प्रश्न होंगे bihar ssc के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इसे शेयर करने में जरूर मदद कीजिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा, हो सके आपसे क्वेश्चन ना छूटे। ओके, तो देखिए आते हैं पहले नंबर प्रश्न पे। यहाँ पे दोस्तों जो पहला प्रश्न करे कि अर्धसैनिक बल का प्रमुख बनने वाली पहली महिला का क्या नाम है। बहुत अच्छा सा प्रश्न है। उनका नाम जो हो जाएगा अर्चना रामासुंदरम। यहाँ पे जो ऑप्शन बी हो रहा है दोस्तों ये बिल्कुल सही हो रहा है, याद रखना होगा। और आपको दिमाग में ये सेट करके रखना होगा कि इस बार जो bihar ssc की भर्ती आई है इसमें आपको किसी तरह जो है जॉब हासिल कर लेना है, जॉब को ले लेना है, ठीक है। तो यह इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, बी ऑप्शन सही होगा, अर्चना रामासुंदरम। ओके, इसके बाद देखिए आते हैं दूसरे नंबर प्रश्न पे। यहाँ पे दोस्तों दूसरा जो प्रश्न है कि किस अभिलेख से ज्ञात होता है कि स्कंदगुप्त को हूणों को पराजित किया था। स्कंदगुप्त जो था यह हूणों को पराजित किया था, कौन से अभिलेख से यह ज्ञात होता है, यह पता चलता है। तो देखिए तो यहाँ पे जो ए विकल्प होगा यह सही होगा, भीतरी स्तंभ लेख। भीतरी स्तंभ लेख से ये ज्ञात होता है, ये प्राप्त होता है कि स्कंदगुप्त जो थे ये हूणों को क्या किए थे, पराजित किए थे। तो यहाँ पे देखिए तो राइट आंसर यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो रहा है। इसके बाद देखिए दोस्तों आते हैं तीसरे नंबर प्रश्न पे। यहाँ पे दोस्तों जो तीसरा जो प्रश्न करे कि अदानी ग्रीन ने दुनिया के सबसे बड़े पवन सौर संयंत्र को चालू किया है, इसकी क्षमता जो है कितनी मेगावाट होनी चाहिए अदानी ग्रीन ने। तो देखिए तो यहाँ पे जो विकल्प सी होगा यह सही होगा 600 मेगावाट। अदानी ग्रीन ने दुनिया का सबसे जो बड़ा पवन सौर ऊर्जा संयंत्र है इसकी क्षमता कितना रखा है, तो 600 मेगावाट रखा है। क्लियर हो रहे हैं सारे प्रश्न आप लोगों के। इसके बाद देखिए चौथे प्रश्न पे आते हैं। यहाँ पे जो चौथा प्रश्न है कि शैवाल पारिस्थितिकी तंत्र जिसको इकोसिस्टम के नाम से जाना जाता है यह निम्नलिखित में से किस स्तर में आता है या किस श्रेणी के अंतर्गत आता है। तो ये जो है प्रोड्यूसर होते हैं, उत्पादक होते हैं, ये विकल्प सी जो है ये सही हो रहा है। इस सी के अंतर्गत मतलब उत्पादक के अंतर्गत जो है ये शैवाल पारिस्थितिकी तंत्र आते हैं, जिसको प्रोड्यूसर के नाम से जानते हैं। ओके, आगे देखिए दोस्तों आते हैं पांच नंबर प्रश्न पे। यहाँ पे जो पांच प्रश्न करें कि भारत का पहला डिफेंस इनक्यूबेटर किस शहर में स्थापित किया जाएगा। तो किस शहर में स्थापित किया जाएगा, तो इसे जो है हैदराबाद शहर में स्थापित किया जाएगा। सी विकल्प दोस्तों बिल्कुल सही हो रहा है, ध्यान रखिएगा। इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, हैदराबाद होगा। बहुत सुंदर सा प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, परीक्षा में ये प्रश्न पूछा भी गया है। ओके, आगे देखिए छह नंबर प्रश्न पे आते हैं। छह जो प्रश्न है कि मानसून का निर्वर्तन इंगित होता है, जो मानसून आते हैं वह किस तरह से अपना जो वेशभूषा बना के आते हैं, कैसे आते हैं, इसके बारे में इंगित करना है, बताना है और दर्शाना है, ठीक है। तो देखिए तो यहाँ पे कौन से विकल्प सही हो रहे हैं। साफ आकाश से, ये बिल्कुल सही बात है, ये ऑप्शन सही हो रहा है। इसके बाद दूसरे में आते हैं कि बंगाल की खाड़ी में अधिक दाब परिस्थिति से, ये बिल्कुल सही बात बोला गया है, और स्थल पर तापमान के बढ़ने से ये भी सही बोला गया है। अब हम लोग को देखना है कौन सा विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। तो देखिए तो सी विकल्प दोस्तों बिल्कुल सही हो रहा है। पहला, दूसरा और तीसरा जो विकल्प दिया गया है ये तीनों क्या है, बेहतर तरीका से सही है, ठीक है। आगे देखिए प्रश्न आते हैं सात नंबर। यहाँ पे जो दोस्तों सात प्रश्न है कि इलेक्ट्रिकल वायर हेतु अंतर्राष्ट्रीय रंग कोड के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है न्यूट्रल वायर को दर्शाता है। बहुत अच्छा सा प्रश्न है। जैसे बिजली हो, बिजली का तार होता है, एक लाल होता है, एक हरा होता है, ठीक है। तो जो न्यूट्रल वायर होता है उसको किस रंग से सूच-, दर्शाया जाता है, इस ऑप्शन में हमको देख के बताना है। तो उसका जो हो जाएगा न्यूट्रल होता है, नीला रंग का तार होता है। सी विकल्प दोस्तों बिल्कुल सही होता है। जैसे आप लोग स्टेबलाइजर होते हैं उस पर देखे होंगे तीन जो सॉकेट लगे होते हैं इस तरह का, तो उसी में होता है एक लाल होता है, एक हरा होता है, एक नीला होता है, ठीक है। आगे देखिए प्रश्न आते हैं आठ नंबर प्रश्न पे। यहाँ पे जो आठ प्रश्न है कि वह प्रांत जहाँ 1937 के आम चुनाव के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपनी सरकार नहीं बनाई पाई थी, उस राज्य का क्या नाम हो जाएगा? तो उस राज्य का नाम हो जाएगा बंगाल, पश्चिम बंगाल जो हो जाएगा। उन्नीस सौ सैंतीस के आम चुनाव के बाद यहाँ पे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपनी सरकार को नहीं बना पाई थी, ठीक है। आगे देखिए आते हैं प्रश्न संख्या नौ। नौ जो प्रश्न है कि मौर्य साम्राज्य के समय में बिहार का क्या नाम था? मौर्य साम्राज्य के समय में बिहार का क्या नाम था? तो बिहार का जो नाम था मगध था दोस्तों। सी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। इसके बाद देखिए आते हैं दस नंबर जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन से फेयर प्रणाली की एक विशेषता को बताता है? फेयर प्रणाली, तो देखें तो यहाँ पे जो विकल्प जो ए होगा ये सही होगा, सरकार का कोई भी हस्तक्षेप नहीं होता है। फेयर प्रणाली की विशेषता को कौन दर्शा रहा है? तो ए विकल्प जो है ये सही हो रहा है, ये दर्शा रहा है अच्छा तरह का, अच्छा तरीका से कि सरकार का कोई भी हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए। आगे आते हैं प्रश्न संख्या ग्यारह पे। ग्यारह प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी नदियों द्वारा निर्मित होती है, नदियों के द्वारा बनाई जाती है? तो देखें तो यहाँ पे जो ग्यारह नंबर जो प्रश्न है इसका विकल्प बिल्कुल सही होगा, सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, जलोढ़ मिट्टी। ये जो मिट्टी है नदियों के द्वारा जो पानी आते हैं बाढ़, तो उसी के द्वारा इसका निर्माण होता है, तो सी ऑप्शन सही हो रहा है।
आगे देखिए प्रश्न बारह जो है दोस्तों कि जैव विविधता में परिवर्तन होता है। जैव विविधता में परिवर्तन कब होता है? तो ये जो भूमध्य रेखा की तरफ जो बढ़ती है तब जाकर परिवर्तन जो है इसमें देखने को मिलता है। ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। आगे देखिए दोस्तों तेरह जो प्रश्न है कि भारतीय कृषि में किसने पूंजीवादी उत्पन्न उत्पादन के तरीके की पहचान की है? पूंजीवादी जो उत्पादन है इसके तरीके की पहचान करने वाले जो वैज्ञानिक हैं उनका क्या नाम है? तो उनका उत्साह पटनायक हो जाएगा। यहाँ पे देखें तो बी ऑप्शन सही होगा। आगे आते हैं प्रश्न संख्या चौदह पे। चौदह जो प्रश्न है दोस्तों कि अक्टूबर 2022 में, अक्टूबर 2022 में भारत के चुनाव आयोग के उपचुनाव आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त नियुक्त किया गया था? बहुत अच्छा सा प्रश्न है, पूछा भी जाता है। जो अजय भादु, अजय भादु को जो है भारत के चुनाव आयोग के उपचुनाव आयुक्त के रूप में इन्हें 2022 में नियुक्त किया गया था। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न आते हैं पंद्रह। पंद्रह प्रश्न है दोस्तों कि किस प्रकार का रोगजनक जल जनित ई कोलाई संक्रमण का कारण बनता है? बहुत अच्छा सा प्रश्न है। तो बैक्टीरियल जो होता है बैक्टीरिया, ये जो है ई कोलाई संक्रमण का कारण बनता है केवल जल से, रोगजनित जल जहां पे गंदे जल आ, होते हैं। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न आते हैं सोलह। सोलह जो प्रश्न है दोस्तों कि भारतीय संविधान के किन दो अनुच्छेदों में न्यायिक समीक्षा की शक्ति को सर्वाधिक स्पष्ट रूप से व्यक्त किया गया है, यह आर्टिकल कौन कौन से हैं? तो ये आर्टिकल जो हो जाएंगे आर्टिकल 32 से लेकर आर्टिकल 226, आर्टिकल 32 और आर्टिकल 226 में ये जो दो अनुच्छेद है इसमें न्यायिक समीक्षा की जो शक्ति है उसको सर्वाधिक रूप से मतलब अच्छे तरीका से विस्तार से इसको व्यक्त किया गया है। आगे देखिए प्रश्न आते हैं सत्रह जो प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित में से किसने भारत में स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन नियमित उपयोग के लिए किया था? बहुत अच्छा सा प्रश्न है ये। तो स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन की बात कर दिया तो ए विकल्प बिल्कुल सही होगा, विम कडफिसेस ने, विम कडफिसेस ने स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन जो है यह नियमित उपयोग के लिए किया गया था, किया करता था। अठारह जो प्रश्न है कि तृतीय क्षेत्र में कौन सी आर्थिक गतिविधि शामिल नहीं की जा सकती है, यहाँ पे ऑप्शन के अनुसार देखना है और बताना है कि तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत जो है इस ऑप्शन के अनुसार कौन से क्षेत्र जो है नहीं आते हैं। तो बात करें बी, बी, सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, मधु मधुमक्खी जो पालन है ये तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है। ठीक है, इसके बाद देखिए आते हैं उन्नीस नंबर जो प्रश्न है कि रॉयल सोसाइटी ऑफ लंदन का प्रथम भारतीय फेलो कौन था। बहुत अच्छा सा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो ये जो ए, कौन थे भारतीय फेलो कौन था, तो एसी वाडिया, एसी वाडिया जो थे ये रॉयल सोसाइटी ऑफ लंदन के प्रथम भारतीय फेलो माने जाते थे। आगे देखिए आते हैं प्रश्न संख्या बीस पर। बीस जो प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित में से किसे संश्लेषित रबड़ कहते हैं, तो किसे संश्लेषित रबड़ कहते हैं, तो नियो जो नियोप्रीन जो होता है इसे संश्लेषित रबड़ के नाम से जाना जाता है। इक्कीस जो प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सी किसी जल निकाय में घनत्व प्रवणता को दर्शाती है। यहाँ पे ऑप्शन के अनुसार देखना है और, और बताना है कि घनत्व जो प्रवणता है जल निकाय का वह किसको दर्शाती है, तो वह पिक्नोक्लाइन को दर्शाती है। सी विकल्प ये सही हो रहा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। इसके बाद देखिए बाईस जो प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित में से क्या लैंगरहैंस की जो प्रदीपिका है ये इसमें से कौन सा हार्मोन जो है स्रावित नहीं होता है, तो ये ग्लूकागॉन, इंसुलिन और सोमेटोस्टेटिन ये स्रावित होते हैं, लेकिन जो ग्लूकोकार्टिकॉइड्स होता है ये स्रावित नहीं होता है क्योंकि यहाँ पे नहीं पूछा गया है। यहीं पे बच्चों के द्वारा बहुत सारी मिस्टेकें हो जाती है, नहीं पर जो है ध्यान नहीं देते हैं और वहां पे ऑप्शन को टिक कर देते हैं, जिनसे वे प्रश्न जो है उनसे गलत हो जाते हैं। तो नहीं वाला जो अक्सर प्रश्न होते हैं थोड़ा सहूलियत से आप लोग को करना पड़ता है, इसलिए ऐसे प्रश्नों को आप लोग अक्सर दिमाग में रखिए, ध्यान से करिएगा। इसके बाद देखिए तीस जो प्रश्न है कि विष्णु चिंचलाकर कौन थे। विष्णु चिंचलाकर कौन थे, तो विष्णु चिंचलाकर जो थे एक प्रकार के चित्रकार थे, ए विकल्प सही होगा। यहाँ पे देखिए चौबीस जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश 2023 में बारहवें विश्व सम्मेलन की मेजबानी करेगा, और ये करंट अफेयर से प्रश्न लिए हैं, तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। फिजी जो, फिजी जो देश है ये बारहवें विश्व सम्मेलन की मेजबानी करेगा। आगे देखिए पच्चीस नंबर प्रश्न पे आते हैं। यहाँ पे दोस्तों पच्चीस जो प्रश्न करे कि निम्नलिखित राज्यों के गठन विचार कीजिए, गठन पर विचार करना है और इनके काल क्रम के अनुसार इनको व्यवस्थित करना है कि कौन सा क्रम यहाँ पे सही हो रहा है। तो देखिए पहले हम इसको यहीं से बता देते हैं, ऑप्शन कुछ नीचे दिया गया है। तो पहले तो हरियाणा होगा, पहले नंबर पर हरियाणा होगा, इसके बाद दूसरे नंबर पर गोवा हो जाएगा, ठीक है, इसके बाद तीसरे नंबर पर झारखंड और चौथे नंबर पर क्या हो जाएगा, इसके बाद हो जाएगा तेलंगाना। तो देखिए कौन सा विकल्प सही हो रहा है, चार एक, इसके बाद तीन और दो हो रहा है। ऑप्शन हम लोग देख लेते हैं कौन सा विकल्प सही हो रहा है। तो देखिए दोस्तों बिल्कुल सही हो रहा है, ऑप्शन बी सही सही हो रहा है, चार एक तीन दो, क्योंकि हम लोग का चार एक तीन दो आया हुआ है। ओके, तो इसी तरह प्रश्नों को आप लोग को करना है।
छब्बीस प्रश्न है कि जुलाई 2022 में सेमीकंडक्टर पार्क की स्थापना के लिए किस राज्य सरकार ने आईजीएस ब्रेचस के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? कौन सा राज्य है जो, जो, जो जुलाई 2022 में इसकी स्थापना के लिए क्या किए थे, एक हस्ताक्षर पेश किया था, कौन सा राज्य है? तो ये राज्य का नाम हो जाएगा तमिलनाडु। ऑप्शन जो डी हो रहा है ये सही होगा। आगे देखिए सत्ताईस जो प्रश्न है कि मौर्य समाज का विभाजन सात वर्गों में विशेष तौर पर उल्लेखित है। सात वर्गों में विशेष तौर पर उल्लेखित है। तो देखिए तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। मेगास्थनीज की इंडिका में, मेगास्थनीज की जो एक पुस्तक है जिसका नाम है इंडिका, इसी में जो मौर्य समाज है इसके विभाजन के सात वर्ग जो है देखने को मिलते हैं। आगे जो अट्ठाईस प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन एक नए के निर्माण के लिए संवैधानिक उपबंध नहीं है? तो नए तो यहाँ पे देखिए तो डी ऑप्शन सही होगा। एक राज्य संघ जो है ये राज्य क्षेत्र शामिल कर सकेगा, एक राज्य संघ जो हो जाएगा एक राज्य क्षेत्र को शामिल कर सकेगा, यहाँ पे ये डी ऑप्शन सही हो रहा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे देखिए नहीं अब दिया है, इसको भी ध्यान में रखना होगा कि एक नए के निर्माण के लिए संवैधानिक उपबंध नहीं है, तो ये जो एक राज्य संघ जो होगा राज्य क्षेत्र शामिल कर सकेगा, ये बिल्कुल क्या दिया है, गलत बातों को स्पष्ट किया गया है। आगे देखिए प्रश्न आते हैं उनतीस जो प्रश्न है कि महिलाओं का घरेलू हिंसा से संरक्षण निम्नलिखित में से किस वर्ष में पारित हुआ था? तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। 2005 में इसे पारित किया गया था कि जब महिलाओं पर घरेलू हिंसा हो रहा है और जो विवाद हो रहा है, उत्पन्न हो रहा है, मारा पीटा जा रहा है, ये 2005 में इसे पारित किया गया था। इसके बाद जो तीस नंबर जो प्रश्न है कि उष्मा ऊष्मा गति के, जिसको थर्मोडायनेमिक्स के नाम से जानते हैं, ये कौन सा एंट्रोपी को परिभाषित करता है? तो ये जो एंट्रोपी होगा द्वितीय, इसी को जो है ये परिभाषित करता है। सी ऑप्शन सही होगा। इकतीस नंबर जो प्रश्न देखते हैं दोस्तों, इकतीस प्रश्न है कि समुदायों का पूर्ण क्रम जो क्रमशः एक निश्चित स्थान बदलता है वह क्या कहलाता है? तो वह जो निश्चित स्थान बदलता है उसे शियर के नाम से जानते हैं। बी ऑप्शन दोस्तों यह क्या होगा, सही होगा। बत्तीस जो प्रश्न है यहाँ पे कि अश्विनी पोनप्पा किस खेल के लिए प्रसिद्ध है? बहुत सुंदर सा प्रश्न, बहुत धमाकेदार प्रश्न है। तो जो अश्विनी पोनप्पा है ये बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं। डी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। आगे देखिए प्रश्न आते हैं तैतीस जो प्रश्न है कि जब राजा ने मैसूर राज्य की स्थापना की तब विजयनगर साम्राज्य का शासक उस समय कौन था? बहुत अच्छा सा प्रश्न है। तो उस समय विजयनगर साम्राज्य का जो शासक था वेंकट द्वितीय था। डी ऑप्शन दोस्तों सही होगा। कौन था दोस्तों? तो वेंकट द्वितीय था।
चौंतीस नंबर जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन रामधारी सिंह दिनकर की रचना नहीं है? तो रामधारी सिंह दिनकर की रचना हो जाएगा परशुराम की प्रतीक्षा, यह है, उर्वशी भी हो जाएगा और रेणुका भी हो जाएगा। ये सब तीनों रचनाएं रामधारी सिंह दिनकर की है, लेकिन रतिनाथ की जो चाची हो जाएगा ये रामधारी सिंह दिनकर की रचना नहीं है। और देखते हैं पैंतीस नंबर जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से जल विद्युत परियोजना में से कौन सी परियोजना भारत के भूटान के सहयोग से बनाई जाती है? तो भारत के भूटान के सहयोग से जो है चूका बांध को बनाया गया है, सी विकल्प यहाँ पे सही होगा। तो दोस्तों आज की क्लास में हम लोग पैंतीस तक प्रश्न किए, जितने सारे प्रश्न कराए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसे आप लोग लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तब तक हम लोग मिलेंगे दोपहर में ऐसे ही धमाकेदार प्रश्नों के साथ। तब तक आप लोग के लिए दिल से धन्यवाद, थैंक यू।